हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. UP में प्री प्राइमरी अध्यापकों की भर्ती को लेकर यहाँ पर बात चल रही है, तो इसका पूरा यहाँ पर ये मेरे पास लेटर है, पूरा Notification है। देखते हैं कि वैकेंसी आ गई है या आने वाली है, और ये सब मैं यहाँ पर बताऊंगी कि कौन से ज़िले में कितनी वैकेंसी है प्री प्राइमरी एजुकेटर की। वैकेंसी तो वास्तव में आई है और कितनी है, और फॉर्म आप कब तक भर सकते हैं, कब जो है इसकी डेट है, इस सारी इसमें जानकारी दूंगी। बस वीडियो में आप बने रहिएगा। ये देखिए यहाँ पूरा ये लेटर है, जिला जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जितने भी उत्तर प्रदेश के ज़िलों के हैं सबके लिए लेटर भेजा गया है। और इसमें देखिए ये पूरा लिखा है कि प्री प्राइमरी में जो वैकेंसी है ई सी सी ई एजुकेटर की, वो पूरा प्रोजेक्ट यहाँ पर लॉन्च किया गया है। 2024-25 के लिए अध्यापकों की ज़रूरत पड़ेगी और ये जो वैकेंसी है वो है दस हज़ार छः सौ चौरासी, टोटल इतनी वैकेंसी है। और ये जो लोकेटेड जो आंगनवाड़ी केंद्र होंगे ना, यहाँ पर इन एजुकेटर्स को लगाया जाएगा। नई शिक्षा नीति आपको पता है कि एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में कहा गया है कि प्री प्राइमरी टीचर्स होंगे, प्री प्राइमरी बच्चों को पढ़ाया जाएगा, तो उसी के अंतर्गत इसको पूरा यहाँ पर लागू किया जा रहा है। तो इसे पूरा लिखा है, ये यहाँ पर है कि इतने विद्यालयों के लिए यहाँ पूरा लिखा है। और वार्षिक बजट के अंतर्गत जो जितने भी पीएम श्री विद्यालयों को सम्मिलित भी किया गया है इसमें, को लोकेटेड संचालित को लोकेटेड आंगनवाड़ी केंद्रों में मानव संसाधन ई सी सी ई एजुकेटर उपलब्ध कराए जाने हेतु विस्तृत दिशा निर्देश यहाँ पर बताए गए हैं। पिचहत्तर जिलों में इतने विद्यालयों में, पिचहत्तर ज़िले हैं उत्तर प्रदेश में, और आंगनवाड़ी केंद्रों हेतु प्रत्येक केंद्र पर एक एजुकेटर रखा जाएगा। ये देखिए यहाँ पर संविदा के बेस पर रखा जाएगा, आउटसोर्सिंग माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। और मानदेय जो है वो दस हज़ार तीन सौ तेरह पर मंथ आपको मिलेगा। और इसकी पूरा यहाँ पर लिखा है ई सी सी ई एजुकेटर के रूप में इतनी वैकेंसी है, पचहत्तर ज़िलों में इतने ये वैकेंसी है। और संविदा पर रखा जाएगा, ग्यारह माह के लिए रखा जाएगा, संविदा पे पूरे बारह माह के लिए रखा नहीं जाता। सैलरी आपको ये मिलेगी। इसके साथ यहाँ पर देखिए शैक्षिक योग्यता लिखी है कि आपने जो है ग्रेजुएशन कर रखा हो लेकिन आपके पास होम साइंस रहा हो और कम से कम पचास परसेंट अंक आपके आए हों तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं या ठीक है। इसके साथ एक बात और है, ये सिया को पढ़ने से पहले आरक्षित जितने भी वर्ग हैं उन्हें पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। अगर उनके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स भी हैं तो भी वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। या वाला आप देखते हैं कि अगर आप ग्रेजुएट नहीं हैं, इलेवन टेन आपने ट्वेल्थ ही किया है तो आपने एन टी टी कर रखा हो, कम से कम दो वर्ष की अवधि वाला डिप्लोमा जो है या उसके समकक्ष जो भी योग्यता है वो आपने कर रखी हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, आपकी एज एक जुलाई 2024 को 40 वर्ष से अधिक ना हुई हो, ये जब भी फॉर्म कर रहेगा पूरा।
तो चालीस वर्ष से ज़्यादा बड़े वाले व्यक्ति जो हैं वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते। इसमें कहीं भी नहीं लिखा है ये एजुकेटर में कि आप ये जो है कि फ़ीमेल या मेल के मेल नहीं भर सकते या फीमेल नहीं भर सकती। ये इन्होंने केवल ये लिखा है कि यहाँ पर एजुकेटर की ज़रूरत है, मेल फीमेल दोनों इस फॉर्म को भर सकते हैं। पूरे अपने दायित्व इसके बारे में बता रखा है। देखो तीन से छः, क्योंकि छः वर्ष में क्या होता है, बच्चा प्राइमरी में आ जाता है, उससे पहले के बच्चों को पढ़ाना है, ठीक है, प्राइमरी से पहले तो उनको औपचारिक शिक्षा के लिए तैयार करना है, उनको पढ़ाने का मतलब पूरा तरीका है पूरा, ठीक है। पाँच से छः वर्ष के बच्चों पर ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि वो फिर प्राइमरी में एडमिशन लेंगे। तो ये सब इनका यहाँ पर तीन से छः वर्ष के बच्चों को पढ़ाने के लिए रखा गया। इनकी पूरी ये समिति है जो गठित होगी, उस गठित उस समिति में जिलाधिकारी होंगे, प्राचार्य होंगे डाइट के, और इसके साथ साथ जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, ये सब लोग इसमें रहेंगे। तो इन्होंने कहा है कि पूरा इसमें देखिए दिए गए निर्देश के अनुरूप जैम पोर्टल से सेवा प्रदाता एजेंसी का चयन किया जाएगा, एजेंसी बनेगी और वही एजेंसी जो है एक मॉडल तैयार करेगी पूरा, और उससे ही पूरा यहाँ पर भर्ती होंगी। भर्तियाँ जो है संविदा बेस पर होंगी। और इसमें लिखा है उक्त सभी चयन किसी स्वीकृत पद के सापेक्ष नहीं किए जाएंगे कि कोई पद सापेक्ष स्वीकृत है कि इतने पद की ज़रूरत है, नहीं, ये केवल आवश्यकता अनुसार उन्हें ज़रूरत है ग्यारह माह तक के लिए। अगली बार आपको अगर रीन्यू करने की ज़रूरत होगी तो रीन्यू किया जाएगा। पूरा इसमें दे रखा है, ठीक है। ये अपना इन्होंने अपना जो भी है वो सारा बता रखा है। और आपकी जो मेरिट बन मेरिट के आधार पर आपकी भर्ती होगी, उसके लिए मेरिट आपकी तैयार की जाएगी। और मेरिट में आपका हाई स्कूल के, इंटर के, स्नातक के, और अगर स्नातक नहीं किए तो एनटीटी वगैरह के जो भी डिप्लोमा है उसके सारे नंबरों को जोड़कर उनका प्रतिशत का योग करके औसत करने के बाद आपकी मेरिट बनाई जाएगी और जनपद पर जन जनपद पर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी। जिस जनपद में आप भरेंगे फॉर्म उस जनपद में आपकी लिस्ट लगेगी कि आप कौन सी रैंक पे आ रहे हैं, ठीक है। इसमें लिखा अगर आप सेम रैंक में होते हैं बच्चे तो क्या होगा, अधिक आयु वाले को मौका मिलेगा, इसको याद रखिएगा। और आयु भी अगर समान होती है तो आपका जो नाम है अंग्रेजी वर्णमाला में जो पहले आएगा नाम, तो उस नाम वाले बच्चे को पहले नंबर मिल मौका मिलेगा। तो सारा इसमें लिखा है। काउंसलिंग, उसके बाद काउंसलिंग होगी आपकी, तो ये सब इसमें है। इस प्रकार मेरिट लिस्ट की क्रम संख्या एक पर अंकित अभ्यर्थी के सम्मुख जनपद के उन सभी जितने भी ज़िले में जितने स्कूल हैं उन सबको ओपन कर दिया जाएगा आंगनबाड़ी केंद्र, और कहा और उसका चयन वो कर लेगा। अगर वो नंबर वन पे है तो उसे फर्स्ट चॉइस मिलेगी। तो इसमें ऐसा पूरा दे रखा है। ऑफ़र लेटर जिलाधिकारी महोदय के अनुमोदन के बाद जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के द्वारा आपको लेटर मिलेगा। तो ये पूरा ठीक है। और देखिए चयन प्रक्रिया विभाग के द्वारा निर्धारित जो सेवा प्रदाता संस्था होगी ना, जो बनाई जाएगी, उसकी सहमति के बाद ही प्रदान की जाएगी। तो इसमें ये सब दे रखा है। और ये ये पूरा लिखा है कि चयन के संबंध में किसी प्रकार की अगर विसंगति लग रही है, कुछ लग रही है, तो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जो हैं इसको बता सकते हैं कि इसमें ये कमी है, इस तरह से हम इसका जब Notification निकालेंगे तो ये कमी रहेगी, तो इसलिए पूरा दे रखा है, ठीक है।
तो यहाँ पर ये पूरा किसी भी पद के सापेक्ष नहीं भर्ती होगी, बार बार इसमें लिखी हुई है क्योंकि बच्चे जो हैं ये कहेंगे कि किसी पद के सापेक्ष भर्ती करी जा रही है। तो ये प्रक्रिया जो है बेसिक शिक्षा अधिकारी से बीएसए के, हर डिस्ट्रिक्ट के बीएसए से कही गई है कि इस प्रक्रिया को 30 सितंबर तक हर हाल में पूरा कर लें। ठीक है, जैम पोर्टल माध्यम के पूरा कर लें इसको। फिर 30 सितंबर के बाद दोस्तों आपको बताऊं Notification आएगा। ठीक है, अभी कोई Notification नहीं आया। अगर Notification आता तो आपके लिए कोई वेबसाइट अपलोड बताई जाती, कोई कि इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म भरिए, फॉर्म भरने की डेट शुरू कब होगा फॉर्म भरना, फॉर्म भरने की अंतिम तिथि, क्या फ़ीस रहेगी, ये सब इसमें दिया होता। इस लेटर में कहीं नहीं दिया, इसलिए अभी Notification नहीं आया है। ये बात आप ध्यान में रखिए। अभी केवल ही बताया गया है कि इस तरह से भर्ती होनी है और ज़रूर होगी। फिर इसको ही पूरा इन्होंने देखिए दे रखा है कि कैसे कैसे इसमें भर्ती होनी है और कितनी कितनी सीट के लिए पूरा ये सब दे रखा है, कितने कितने पैसों की ज़रूरत होगी फॉर्म भरवाने के लिए, ये पूरा इन्होंने अपना बता रखा है। ये जो लेटर प्रिंटेड आता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि वैकेंसी कितनी है। वैकेंसी कितनी है ये देखिए, पूरा अर्हता के बारे में जो पीछे अभी था वही पूरा यहाँ पर इन्होंने अपना जो नॉर्मल लेटर वैकेंसी दिखाती हूँ। वैकेंसी देखिए, ये टोटल सारे इन्होंने अपने एजुकेटर की बता रखी है। पीएम श्री में कितनी वैकेंसी है, पीएम श्री वाले स्कूल हैं उनमें कितनी वैकेंसी है, तो इस तरह से दिखा रखा है। अब यहाँ पर मैं देखो ये गाजियाबाद इन्होंने मार्क कर रखा है तैंतीस और तीन यानी कि छत्तीस वैकेंसी है। गोंडा में दो सौ दस है। इस तरह से जो बच्चे जहाँ के हैं वहाँ के इस लिस्ट को स्क्रॉल करके धीरे धीरे देख सकते हैं। हाथरस में देखो एक सौ दस वैकेंसी, जालौन में एक सौ दस है, जौनपुर में दो सौ सत्रह है, दो सौ सतहत्तर है। इस तरह से वैकेंसी है। और यहाँ पर देखो मैं आपको दिखाती हूँ, बदायूं में देखिए, बदायूं में एक वन सेवन नाइन है बदायूं में। और बरेली में देखिए एक सौ नब्बे वैकेंसी है, बरेली में एक सौ नब्बे वैकेंसी है। इस तरह से जिस ज़िले में जितनी वैकेंसी है उसके अकॉर्डिंग जो है आप अपना फॉर्म भरिए जिस ज़िले से भर रहे हैं। और अगर आपकी अच्छी मेरिट होगी तो आप जहाँ भी लेना चाहेंगे, आपका ऐसा नहीं कि आप उस जिस गांव के उस गांव में मिलेगा या आपके लिए एक वो चाहिए कि इसी आप किसी गांव का एड्रेस होना चाहिए, नहीं। अगर आप जिस आप मेरिट होगी, काउंसलिंग होगी, आप जहाँ लेना चाहते हैं अपनी ज्वाइनिंग, उस जगह, उस स्कूल का, उस आंगनवाड़ी केंद्र का आप वहाँ पर सिलेक्शन कर सकते हैं और वहीं आपकी ज्वाइनिंग होगी। तो फ़िलहाल इसमें इतना ये बता रखा है। तो टोटल देखिए दस हज़ार छः सौ चौरासी वैकेंसी है, ये ये पूरी इसमें वैकेंसी दिखा रखी है। तो ये है फ़िलहाल Notification अभी आया नहीं है, आएगा। इस कन्फ्यूज़न में मत रहिए। बहुत से बच्चे ये हैं कह रहे हैं कि Notification आ गया है, तो यहाँ पर अभी Notification नहीं आया है। सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर में इस Notification को आपको देखने को मिल सकता है। मिलूंगी अगली वीडियो में। पूरी यहाँ पर मैंने आपको क्लियर जानकारी दे दी, सारे कन्फ्यूज़न कोशिश की है मैंने दूर करने की। धन्यवाद दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अपडेट चाहते हैं इसका, और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा।